नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हम लोग mppsc prelims के पुराने क्वेश्चंस पेपर को देख रहे हैं और इसमें जिस जितने भी आपके क्वेश्चंस शामिल किए गए हैं उनके आंसरों पर भी विस्तार से बात कर रहे हैं। और अभी तक आपने देखा होगा हम लोगों ने 2015 का mppsc का प्रीलिम्स का जो पहला पेपर होता है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं, इस पर भी बात कर चुके थे। हम लोग 2016 का mppsc prelims का पहला पेपर, इस पर भी हम लोग विस्तार से बात कर चुके थे। और अभी तक जितनी भी आपकी mppsc से संबंधित क्लासें ली गई हैं वो एम मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बना रखी है उसमें डली हुई है, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज हम लोग mppsc prelims 2017 का प्रारंभिक परीक्षा का पहला पेपर, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं या फिर आप लोग प्रश्न पत्र पहले के नाम से भी इसे जानते हैं। और आप सभी जानते हैं कि इसमें चार सेट होते हैं ए बी सी डी के रूप में। लेकिन याद रखिए कि चारों पेपर में आपके क्वेश्चंस बिल्कुल समान रहते हैं, उनका बस बस क्या रहता है कि क्रम बदल जाता है। और इसमें आप देखेंगे दो घंटे का आपको समय मिलता है, सौ क्वेश्चंस आपके सामने रहते हैं और ये दो सौ नंबर रहते हैं इस क्वेश्चंस के लिए, यानी कि एक क्वेश्चंस आपका दो नंबर का रहता है। और ये आप लोगों के लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं, तो आपके पास जब भी पेपर मिलता है आप लोग इसे भी पढ़ लिया करिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग पहले क्वेश्चंस पर चलते हैं डायरेक्ट, ठीक है। पहला आपसे क्वेश्चंस कह रहा है कि गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था? क्या कह रहा है? गाजी मलिक किस वंश का संस्थापक था? तुगलक, खिलजी, सैयद, लोदी। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि तुगलक वंश का था। किसका था? तुगलक वंश का था। अलाउद्दीन के सेनापतियों में ग्यासुद्दीन तुगलक या फिर आप लोग इसे गाजी मलिक तुगलक वंश का प्रथम शासक था और उसने तुगलक वंश की स्थापना की थी और खुसरो शाह को समाप्त करके उसने दिल्ली के सिंहासन पर अधिकार किया था। और ये उन तेरह सौ बीस की बात है, वो सुल्तान बना था तेरह सौ बीस में। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है हमारे सामने, ये आपसे पूछ रहा है कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? Alexander Cunningham, John Marshall, Mortimer Wheeler और जेम्स प्रिंसेप। तो इसमें सही ऑप्शन आपको चुनना है। तो आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा इतिहास में तो आप लोगों ने जरूर इसे पढ़ा होगा, अलेक्जेंडर कनिंघम। और अलेक्जेंडर कनिंघम की बात करें तो आप देखेंगे 1814 से लेकर अठारह सौ तिरानवे तक इसका समय रहता है। और एक ब्रिटिश सेना अधिकारी के रूप में इसने बंगाल इंजीनियर्स के साथ काम करने के लिए तैनात किया गया था इसे। और इन्हें ही आप देखिए भारतीय पुरातत्व के जनक के रूप में आप लोग जानते हैं। अठारह सौ इकसठ में आप देखेंगे सेवानिवृत्ति के पश्चात इसने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का पहला निदेशक नियुक्त किया गया था इसे, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? A option.
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीसरा, राम मोहन राय को राजा की उपाधि से किसने विभूषित किया था? राम मोहन राय को राजा की उपाधि से किसने विभूषित किया था? औरंगजेब ने, रॉबर्ट क्लाइव ने, महात्मा गांधी ने या मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने? तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि मुगल सम्राट अकबर द्वितीय ने, जो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय था ना, इसने राम मोहन राय को राजा की उपाधि से विभूषित किया था। उन्हें इन्हें यानी कि कहने का मतलब है कि राम मोहन राय को उन्होंने दूत के रूप में 1830 में तत्कालीन ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था और इंग्लैंड के ब्रिस्टल में ही 27 सितंबर 1833 को राजा राम मोहन राय की डेथ हो गई थी। उनकी समा यहाँ उनकी समाधि भी आपको देखने को मिलेगी। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। तीसरे क्वेश्चन में क्या लगाओगे? डी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौथा, क्या कह रहा है? ये कह रहा है आपसे कि 1909 का अधिनियम संबंधित था। 1909 का अधिनियम संबंधित था पृथक मताधिकार क्षेत्र के लागू करने से, विकेंद्रीकरण से, द्वैध शासन से या विधान परिषद से। तो इसमें आप देखेंगे कि मुसलमानों के लिए पृथक मताधिकार और पृथक निर्वाचक क्षेत्रों की स्थापना की गई थी, यानी कि इसमें आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चार में क्या लगाओगे? ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पांचवा, ये कह रहा है कि ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने किसे हराया था? यानी कि कहने का मतलब है कि जो चंदावर का युद्ध हुआ था ये, ये किन किन के बीच हुआ था? तो आप सभी जानते हैं कि जयचंद और मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था और इसमें मोहम्मद गौरी विजयी हुआ था, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? बी ऑप्शन। और आप देखेंगे कि चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गौरी ने कन्नौज के गहड़वाल राजा जयचंद को पराजित किया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छठवां, ये कह रहा है, छठवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया? दिल्ली सल्तनत के किस शासन, किस वंश ने सबसे कम, कम समय तक शासन किया? खिलजी, तुगलक, सैयद या लोदी? बताइए। तो याद रखिए खिलजी ने सबसे कम किया है, खिलजियों ने सबसे कम किया हुआ है। दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश के सुल्तानों ने, आप सभी जानते हैं कि बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक शासन किया। और वहीं अगर हम लोग खिलजी वंश की बात करें तो इन्होंने बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस तक इन्होंने शासन किया हुआ था। अगर हम लोग तुगलक वंश के बारे में बात करें तो ये आप देखेंगे कि जो आपका चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ पचास तक इन्होंने शासन किया था। वहीं अगर हम लोग लोधी वंश की बात करें तो आप देखेंगे चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक इन्होंने शासन किया हुआ था। और इसमें आप देखेंगे खिलजी वंश के शासकों ने सबसे कम समय तक शासन किया था। यानी कि छठवें क्वेश्चंस में क्या लगाओगे? ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सात, क्या कह रहा है आपसे? कह रहा है कि लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन के वायसराय, वाय, वायसराय काल की एक महत्वपूर्ण घटना आपको बताना है लॉर्ड डफरिन के समय की। रामकृष्ण मिशन की स्थापना, ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, प्रथम ज-, प्रथम जनगणना की शुरुआत। तो बताइए इसमें याद रखिए, तो इसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। आप समझ रहे हैं, वायसराय लॉर्ड डफरिन का समय रहा है अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी तक। और आप सभी जानते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की गई थी। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे सातवें में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आठ, ये क्या कह रहा है? आठ क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि इनमें से कौन सबसे कम आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाला व्यक्ति था? सबसे कम, इनमें से कौन सबसे कम आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाला व्यक्ति था? पंडित जवाहरलाल नेहरू, अबुल कलाम आजाद, आनंद मोहन बोस या भूपेंद्र नाथ बोस। तो इसमें आप लोग बताइए कुछ। तो याद रखिए अबुल कलाम आजाद, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। मौलाना अबुल, अबुल कलाम आज़ाद की बात करें तो अठारह सौ, अठारह सौ अट्ठासी में इनका जन्म हुआ था और आप देखते हैं कि उन्नीस सौ अंठावन तक इनका, इन, इनका जीवन रहता है। और उन्नीस सौ तेईस में दिल्ली में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष सत्र में ये अध्यक्ष बनाए गए थे और वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद धारण करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति थे। ठीक है, और अबुल कलाम आज़ाद उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छियालीस तक लगातार छः वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष भी रहे थे। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है नौवां, भारत में नियमित और वैज्ञानिक ढंग से जनगणना किस वर्ष से प्रारंभ हुई? और याद रखिए क्वेश्चंस कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे। तो याद रखिए ये इसमें आप लोग लगाएंगे अठारह सौ इक्यासी को। अगर आपसे पूछे कि भारत में जनगणना की शुरुआत कब हुई थी तो याद रखिए अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। ठीक है, और अगर आप देखिए नियमित और वैज्ञानिक ढंग से अगर दस साल की बात करें, हर दस साल की शुरुआत, तो अठारह सौ इक्यासी में, उस समय लॉर्ड रिपन का शासनकाल था। तो जरूर आप लोग याद रखिएगा। इसमें सी लगाओगे नौ में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दस, इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? इनमें से किसने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? महादेव देसाई, प्यारेलाल नैयर, मदन मोहन मालवीय मालवीय और जवाहरलाल नेहरू। तो आप सभी जानते हैं कि जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिया था, बाकी तीनों ने लिया था। और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन अगर आप देखें तो 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 के बीच हुआ था। और इस सम्मेलन में प्यारेलाल नैयर, सरोजिनी नायडू, एनी बेसेंट, मदन मदन मोहन मालवीय, महादेव देसाई, बी आर अंबेडकर सहित आप देखेंगे लगभग 31 व्यक्तियों ने भाग लिया था, लेकिन इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भाग नहीं लिया था। ठीक है, तो डी ऑप्शन लगाओगे इसमें आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा देश की कैस्पियन सागर से सीमा नहीं बनाता? निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा नहीं लगाता है? Azerbaijan, Iran, Iraq, Kazakhstan. तो याद रखिए इराक नहीं लगाता है। कैस्पियन सागर पश्चिमी एशिया में यूरोप के पूर्वी छोर पर आपको देखने को मिलेगा। यह विश्व की सबसे बड़ी झील है और कुल पांच देशों की सीमाएं कैस्पियन सागर से लगती हैं, अजरबैजान, रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और ईरान। और मुझे लगता है कि आपको याद होगा, अगर आप लोग मुझसे लंबे लंबे समय से जुड़े हुए हैं, आपने देखा होगा कि हम लोग विश्व का भूगोल जब पढ़ रहे थे उस समय हम लोगों ने map का सहारा लेकर पूरी दुनिया को पढ़ा था। और मुझे लगता है कि विश्व के भूगोल के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, अगर उसे कवर कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक अगर विश्व के भूगोल से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आप लोग उनका आंसर देने की स्थिति में पहुंच जाएंगे। और जब भी आप लोग भूगोल पढ़ते हैं तो map का सहारा लेकर आप लोग पढ़ा करिएगा। ठीक है, तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, ये कह रहा है कि कयाल क्या है? तराई मैदान, गंगा डेल्टा, दक्कन पठार की रेगड़, केरल के लैंगून। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि केरल स्थित लैंगून झीलों को कयाल नाम से आप लोग जानते हैं, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। बारह में क्या लगाओगे? डी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेरह, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित है नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? कैनियन नदी, जीवजन वायु, इंसेलबर्ग हिमनद, मोरेन हिमनद। बताइए इसमें क्या लगाओगे? देखिए सही सम्मिलित नहीं है पूछ रहा है, तो इसमें आप देखिए कि सी ऑप्शन होगा, इंसेलबर्ग हिमनद। और आप सभी जानते होंगे कि इंसेलबर्ग का निर्माण आपकी पवन द्वारा होता है, ना कि हिमनद के द्वारा। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौदह, स्ट्रॉम्बोली एक है, क्या है? विसुप्त ज्वालामुखी, जागृत ज्वालामुखी, निर्वा निर्वापित ज्वालामुखी, उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो याद रखिए इसमें जागृत ज्वालामुखी होगा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसमें क्या होगा? B option. स्ट्रोम्बोली एक जागृत ज्वालामुखी है। सामान्यतः पिछले आप देखिए 2000 वर्षों से लगातार जागृत अवस्था में है। इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आप लोग देखते हैं, कई बार पूछ लेता है, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? B option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 15। ये कह रहा है कि जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? 1980, 1974, 1981। बताइए इसमें कुछ बता पाओगे? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 1974 में लागू किया गया था। जल प्रदूषण निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम 1974 में लागू किया गया था। इसे 1988 में आगे चल के संशोधन किया गया था इसमें। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 16। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व कितना है? 2011 की जनगणना के हिसाब से पूछ रहा है। और आपको फिर से बता देता हूं कि देखिए जनगणना से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहते हैं, तो आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। 325, 335, 382, 385। तो आप सभी जानते हैं कि भारत का जनसंख्या घनत्व 382 रखा गया है। कितना है? 382 है। ये 2011 की जनगणना के हिसाब से बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 17। क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? लिपुलेख उत्तराखंड, नाथुला अरुणाचल प्रदेश, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। तो इसमें आप लोग क्या करोगे? तो याद रखिए इसमें बी ऑप्शन रहेगा। नाथुला दर्रा जो आप देखते हैं ना कि भारत के विकास के सिक्किम राज्य को चीन के तिब्बत से जोड़ता है। कहाँ? आपको ये सिक्किम में देखने को मिलेगा। और इसकी ऊंचाई आप देखेंगे 14,450 फीट देखने को मिलेगा। यह दर्रा सिक्किम की राजधानी गंगटोक से पूर्व की ओर लगभग 56 किलोमीटर दूर आपको देखने को मिलेगा। और बाकी आप लिपुलेख देखेंगे उत्तराखंड में, रोहतांग हिमाचल प्रदेश में, पालघाट आप लोग केरल में देखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 18। ये कह रहा है कि संपर संप्राय मैदान संबंधित है वायु से, भूमिगत जल से, या हिमनद से, या नदी से। तो याद रखिए ये नदी से होगा। किससे होगा? नदी से। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा आपसे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 19। ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है? जौनसार पहाड़ियां, गारो पहाड़ियां, नीलगिरी पहाड़ियां, जैंतिया पहाड़ियां। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाओगे? नीलगिरी पहाड़ियां, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा।
दक्षिण भारत में देखने को मिलेगी आपको नीलगिरी की पहाड़ियां, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 20, ये पूछ रहा है कि रास तनूरा तेल शोधनशाला कहाँ स्थित है? ईरान में, संयुक्त राज्य अमेरिका में, सऊदी अरब में या इराक में? तो याद रखिए सऊदी अरब में है। और याद रखिए हम लोग कच्चा तेल अधिकतर आपका खाड़ी देशों से हम लोग आयात करते हैं। हमारे यहाँ इतना तेल कच्चा उत्पादन नहीं होता है कि हम लोग अपने घर की आपूर्ति पूरी कर सकें। आप देखिए कि 70 से 80% हम लोग आयात करते हैं, ठीक है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 21, ये कह रहा है कि अफीम का वनस्पतिक नाम क्या है? आप लोगों से क्वेश्चन मेरा भी है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा अफीम किस जिले में पाई जाए उत्पादन होता है। अफीम का वनस्पतिक नाम क्या है? एम्बलिका ऑफिसिनलिस, पेपेवर सोमनीफेरम, रोवोल्फिया सर्वेंटाइना या सिनकोना स्पीसीज। तो बताइए, इसमें आप देखिए बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, पेपेवर सेमनीफेरम, ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और याद रखिए इसका देखिए कई एक तरह से आप देखते हैं नशे के लिए भी अफीम का एक तरह से सेवन करते हैं कई लोग, समझ रहे हैं, और इससे कई उपयोग होते हैं, इसका कई दवाइयाँ बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। गांजा अफीम आप लोग सुनते भी रहते होंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 22, विश्व से चेचक का उन्मूलन घोषित हुआ है। विश्व से चेचक का उन्मूलन घोषित हुआ है 1975 में, 1980 में, 1996 में, 2008 में। तो याद रखिए 1980 में हुआ था। चेचक आप सभी जानते हैं कि एक विषाणु जनित रोग है और जो वेरिओला नामक विषाणु से होता है, और विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विश्व से चेचक का उन्मूलन 1980 में किया गया था। अब आप कहेंगे कि डब्ल्यू एच ओ की बात हुई है या, और आपको कई बार बोल भी चुका हूँ कि जो आपके महत्वपूर्ण संगठन है वो चाहे राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर को, सभी को कवर किया गया है और महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, तो उसमें जाकर आपको मिल जाएंगे। और याद रखिए इन संगठनों से आपकी परीक्षाओं में एक दो क्वेश्चंस हमेशा आते रहे हैं और आगे भी आते रहेंगे। फिर चाहे आप लोग स्टेट पीसीएस की बात कर लीजिए या सिविल सर्विस की बात कर लीजिए या और भी आपके वनडे एग्जाम होते हैं उनमें भी आते रहते हैं। तो सभी संगठनों को आप लोग देखिए, अगर कोई संगठन छूटा हुआ हो तो आप बताइएगा, उसके बारे में भी विस्तार से हम लोग बात कर लेंगे। अगर विश्व स्वास्थ्य संगठन के बारे में बात करें यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो आप सभी को मालूम होगा कि 7 अप्रैल 1948 में इसका, इसकी स्थापना की गई थी और जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेईस, जीवाणुभोजी बैक्टीरियोफेज है क्या है? पूंछ युक्त जीवाणु, नवनिर्मित जीवाणु, विषाणु को संक्रमित करने वाले जीवाणु या जीवाणु को संक्रमित करने वाले विषाणु। तो कुछ बताइए इसमें क्या करोगे? तो इसमें आप लोग याद रखिए जीवाणुओं को संक्रमित करने वाले विषाणु। जीवाणु भोजी एक प्रकार का विषाणु होता है जो जीवाणुओं को संक्रमित करता है और अन्य प्रकार के विषाणुओं की भांति इसमें प्रोटीन की परत और इसके भीतर न्यूक्लिक अम्ल पाया जाता है। इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। तेईस में क्या लगाओगे? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौबीस, पौधों में अर्धसूत्री विभाजन के अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त भाग है प्ररोह शीर्ष, मूल शीर्ष, परागकोश, पर्ण कोशिका। तो याद रखिए इसमें परागकोश होगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? C option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पच्चीस, ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन होता है। ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन होता है ठोस में, द्रव में, गैस में, निर्वात में। बताइए आप लोग। तो याद रखिए ठोस में होता है। विभिन्न माध्यमों में आप देखते हैं कि ध्वनि की चाल भिन्न भिन्न होती है और द्रवों में ध्वनि की चाल गैसों की अपेक्षा अधिक होती है, जबकि ठोसों में ध्वनि की चाल सबसे ज़्यादा होती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। पच्चीस में आप लोग ए लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छब्बीस, मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, कहाँ बनता है? कॉर्निया में, परितारिका यानी कि आइरिस में, पुतली में, दृष्टिपटल यानी कि रेटिना में। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि दृष्टिपटल यानी कि रेटिना में जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसने उससे चलने वाली किरणें कॉर्निया और नेत्र द्रव से होकर पुतली के रास्ते से लेंस पर पड़ती है और दृष्टिपटल इसे फोकस कर देता है, जहां वस्तु का छोटा तथा उल्टा प्रतिबिंब बन जाता है। तो इसमें आप लोग रेटिना या फिर आप लोग इसे दृष्टिपटल के नाम से जानते हैं। छब्बीस में क्या लगाओगे? D option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्ताईस, ये कह रहा है आपसे कि मानव मानव में गुर्दे निम्नलिखित में से किस प्रणाली के अंग है? न्यूट्रिशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन या रिस्पिरेशन। तो इसमें क्या लगाओगे? तो इसमें याद रखिए एक्सक्रीशन यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। मानव में गुर्दे या किडनी उत्सर्जन तंत्र के प्रमुख अंग हैं और रुधिर को छानकर इसमें से अनावश्यक और अपशिष्ट पदार्थ होते हैं ना, इसे हटाने का काम एक तरह से गुर्दों का ही होता है, ठीक है, किडनी। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाओगे।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 28, और ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? ये कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजुआ द्वारा होता है? हैजा, डिप्थीरि-, डिप्थीरिया, निमोनिया, मलेरिया। तो मलेरिया होता है, और आपसे कहता रहता हूँ कि साफ सफाई बना रखा, बनाए रखिया करिएगा। मलेरिया, मलेरिया रोग प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजुआ परजीवी के कारण होता है और इसकी वाहक मदा एनाफिलीज मच्छर होती है जो कि द्वितीयक पोषक है, और इससे प्रभावित होने वाला अंग पीलिया है और जिसमें संक्रमण से आकार बढ़ जाता है। और इस रोग के उपचार हेतु एन-, एटावीन, क्लोरोक्वीन, कामाक्वीन इस तरह की औषधियों का उपयोग करते हैं। और अगर हम लोग प्रोटोजुआ से होने वाले रोगों की बात करें तो पायरिया हो गया, कालाजार हो गया, मलेरिया, पेचिस, सोने की बीमारी, ये सभी इसी के कारण होती हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनतीस। उनतीस क्वेश्चन क्या कह रहा है? कुछ तो कहेगा आपसे। संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है ठोस एवं द्रव में, ठोस एवं निर्यात में, निर्वात में, गैस एवं द्रव में, निर्वात एवं गैस में। तो इसमें याद रखिए गैस एवं द्रव में हो सकता है। संवहन द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण केवल द्रवों तथा गैसों में होता है और संवहन की प्रक्रिया में पदार्थ के कण स्वयं स्थानांतरित होते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन आप लोग बिल्कुल सही लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीस, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? देखिए हर बार आपका देख रहे हैं आप लोग क्वेश्चन आ रहा है सही सम्मिलित नहीं है, तो बाकी तो तीन होंगे, एक नहीं होगा। Vitamin A McCullum, vitamin B McCullum, vitamin C James Lind, vitamin D Paul Muller. तो इसमें याद रखिए डी ऑप्शन आपका नहीं होगा, यानी कि इसमें आपका सही सम्मिलित नहीं होगा, यानी कि डी नहीं होगा। जेम्स लिंड ने सत्रह सौ सैंतालीस में बताया कि खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है। पॉल मूलर विटामिन डी से संबंधित नहीं है। ए डी डी टी के कीटनाशक गुणों की खोज और मलेरिया और पीत ज्वर जैसे बैक्टीरिया वेक्टर रोगों के रोकथाम में इसकी उपयोगिता के लिए जाने जाते हैं। और विटामिन ए बी की खोज आप सभी जानते हैं कि एल्मर मैककुलम द्वारा की गई थी, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। तीस में क्या लगाओगे? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतीस, लेंस की शक्ति मापी जाती है। लेंस की शक्ति किससे मापी जाती है? डायप्टोप, डायपोप्टर से, ईएन से, ल्यूमन से, कैंडेला में। तो आप सभी जानते हैं कि ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। लेंस क्षमता मात्रक आपका डायोप्टर है और इसे इसका संकेत की बात करें तो डी से आप लोग इसे प्रदर्शित करते हैं। अगला क्वेश्चन है एक बत्तीस, क्या कह रहा है? ये कह रहा है निम्नलिखित में से किसे एक स्नेहक ल्यूब्रिकेंट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है? क्यूप्राइट, ग्रेफाइट, हेमाटाइट, क्रायोलाइट। तो याद रखिए ग्रेफाइट की बात हो रही है।
ग्रेफाइट कार्बन का शुद्ध क्रिस्टलीय अपररूप है और यह स्नेह स्नेहक के रूप में काम करते हैं, इसका उपयोग करते हैं हम लोग। और इसके क्रिस्टल कार्बन में कार्बन परमाणु सम षटभुजों की परतों में व्यवस्थित होते हैं और इनकी परतों के मध्य क्षीण वंडर वॉल्स बल उपस्थित होने के कारण ग्रेफाइट नरम और स्नेहक होता है। तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतीस, हास गैस, हास गैस है hydrogen peroxide, nitrous oxide, carbon monoxide या सल्फर डाइऑक्साइड। तो एन ओ टू के बारे में आप लोग सुने हैं, नाइट्रस ऑक्साइड के बारे में, और इसे आप लोग हास गैस या हास्य गैस भी कहते हैं। अगर आप लोग इसे सूंघने तो हंसी आती है। और इसे शल्य क्रिया के समय निषेचक निषेचक के रूप में एक तरह से प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इसमें आप लोग बी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बत्तीस, क्या है चौंतीस, क्या कह रहा है चौंतीस, क्या कह रहा है आपसे? चौंतीस कह रहा है कि तड़ित बिजली चमकना से वृक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में होती है ऊष्मीय ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा। तो बताइए इसमें क्या होती है? इसका एक अच्छा उदाहरण बताते हैं, विद्युत ऊर्जा होती है इसमें। आप लोग क्या लगाएंगे? B option. बिजली तथा गड़गड़ाहट के साथ बाल, बाली आंधी के दौरान उत्पन्न तड़ित में विद्युत ऊर्जा अत्यधिक मात्रा में होती है, जिसके कारण वृक्ष में आग लगने की संभावना होती है। और इसे तो मुझे लगता है मैंने प्रैक्टिकल ही सामने देखा हुआ है। एक दिन बड़ा बादल गरज रहा था और एकाएक आप देखिए आवाज़ आती है जैसे कहीं बम फूटा हो या आप देखिए कोई गिरा हो या आप देखिए कि कोई पटाखा फूटा हो। मैं बाहर निकला तो आप देखिए मेरे सामने नारियल का पेड़ लगा हुआ था, उस पर गिरी और आप देखिए कि धार धार इस एक तरह से जल के वो नारियल जो लगे भी हुए थे उसमें वो भी गिर गए। तो आप समझ सकते हैं कि मैंने देखा हुआ है इसे और आप में से कई लोगों ने देखा भी हुआ होगा। तो बी ऑप्शन लगाएंगे इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतीस, जम्मू कश्मीर की आठ वर्षीय तजामुल इस्लाम किस खेल से संबंधित हैं? स्क्वॉश, किक बॉक्सिंग, तैराकी, फुटबॉल। तो याद रखिए ए आपकी है किक बॉक्सिंग से, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तजम्मुल इस्लाम किक बॉक्सिंग से संबंधित हैं और आठ वर्षीय थी और ये नवंबर 2016 में इटली में हुए विश्व किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीती थी और वही यह पदक जीतने वाली कश्मीर की पहली खिलाड़ी थी। तो आप समझ सकते हैं बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला है छत्तीस, इनमें से कौन मध्य प्रदेश का हॉकी खिलाड़ी था? समीर दाद, कीर्ति पटेल, माइकल नाथ, अमित बनर्जी।
तो याद रखिए इसमें समीर दाद होंगे। क्या? समीर दाद मध्य प्रदेश के थे। जर्मनी के खिलाफ उन्नीस सौ अंठानवे में हॉकी टेस्ट सीरीज में उन्होंने अपने अंतर्राष्ट्रीय करियर की शुरुआत की थी। इसके अलावा सन 2000 में ओलंपिक खेलों में भी भारतीय टीम की तरफ से उन्होंने भाग लिया था। और कीर्ति पटेल मध्य प्रदेश क्रिकेट के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। कौन? कीर्ति पटेल। समीर दाद आपके किसके हैं? हॉकी से जुड़े हुए हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने सैंतीस, ये कह रहा है कि पारसी क्लब की स्थापना से किस खेल से की परंपरा प्रारंभ हुई? पारसी क्लब की स्थापना से किस खेल की परंपरा प्रारंभ हुई? Hockey, football, cricket, table tennis. तो याद रखिए क्रिकेट। भारतीय, भारतीयों द्वारा क्रिकेट खेलने की शुरुआत बंबई के जरथ्रोस्टियो पारसियों के छोटे से समुदाय द्वारा की गई थी और व्यापार के चलते वह सबसे पहले अंग्रेजों के संपर्क में आए और पश्चिमीकृत होने वाले पहले भारतीय समुदाय के रूप में पारसियों ने 1848 में क्रिकेट क्लब की स्थापना की थी, जिसका नाम ओरिएंटल क्रिकेट क्लब रखा गया था। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने अड़तीस, रूप सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? ग्वालियर में, इंदौर में, भोपाल में, जबलपुर में। तो मुझे लगता है कि अगर आप लोग ग्वालियर गए होंगे तो आप लोगों ने देखा भी होगा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। और यह भारत का एक प्रमुख क्रिकेट स्टेडियम माना जाता है। और इस स्टेडियम में पहला क्रिकेट मैच 22 जनवरी 1988 को भारत और वेस्ट इंडीज के मध्य खेला गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अमिताभ विजयवर्गीय, अमिताभ विजयवर्गीय किस खेल से संबंधित है? हॉकी से, फुटबॉल से, क्रिकेट से या उपयुक्त में से कोई नहीं? तो आप सभी को मालूम होगा कि क्रिकेट से संबंधित है। अमिताभ विजयवर्गीय मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध क्रिकेट खिलाड़ी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चालीस, ये कह रहा है कि उन्नीस सौ सत्तासी में, उन्नीस सौ सत्तासी में खेले गए क्रिकेट विश्व कप का क्या नाम था? Reliance cup, Benson and Hedges cup, Wells cup या उपयुक्त में से कोई नहीं? बताइए। तो याद रखिए रिलायंस कप होगा इसमें। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। बस उन्नीस सौ सतासी में खेले गए चौथे विश्व कप रिलायंस कप प्रायोजक के नाते नाम से जाना जाता था। इसकी मेजबानी भारत और पाकिस्तान ने संयुक्त रूप से की थी। उन्नीस सौ सतासी का क्रिकेट विश्व कप को ऑस्ट्रेलिया ने जीता था, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतालीस, ये क्या कह रहा है? सचिन तेंदुलकर को अर्जुन अवार्ड या अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ संतानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में। तो भारतीय क्रिकेट टीम के महानतम बल्लेबाज हैं सचिन तेंदुलकर, क्रिकेट का भगवान भी आप लोग कहते हैं इन्हें। उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयालीस। ये कह रहा है, आपसे पूछ रहा है कि राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? राष्ट्रमंडल खेलों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? 1922, 1925, 1927, 1930। तो 1930 में हुआ था। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन सबसे पहले 1930 में किया गया था। द्वितीय विश्व युद्ध के कारण आप देखें 1942 में, 1946 में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन नहीं हो सकता, हो सका था और इसके बाद प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर इसका आयोजन किया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतालीस। निम्नलिखित में से कौन सा देश टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप पुरुष में कभी भी विजेता नहीं रहा है? Bharat, Australia, England, Pakistan. तो ये इसमें याद रखिए, इसमें आप देखिए ऑस्ट्रेलिया नहीं रहा है, भारत रहा है, इंग्लैंड रहा है, पाकिस्तान रहा है। भारत तो आप देखते हैं कि 2007 में भी बना था, पाकिस्तान 2009 में भी बना था, इंग्लैंड 2010 में भी बना था। तो ये सब रहे हैं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया नहीं रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चवालीस। निम्नलिखित में से किस वर्ष का ओलंपिक लंदन में नहीं हुआ था? 2012, दो, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ आठ में। कहाँ का नहीं हुआ था? तो याद रखिए उन्नीस सौ अड़सठ का नहीं हुआ था। लंदन में ओलंपिक खेलों का आयोजन आप देखेंगे 1908 हो, 1948 हो, 2012 में किया गया था, लेकिन उन्नीस सौ अड़सठ के ओलंपिक खेलों का आयोजन मैक्सिको सिटी में किया गया था। ठीक है, तो इसमें आप लोग बी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतालीस। ये आपसे कह रहा है, क्या कह रहा है, नाराज हो रहा है। पैंतालीस क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि इंटरनेट की उस सेवा को जो ऑडियो और वीडियो वार्तालाप प्रदान करती है कहते हैं चैट, ईमेल, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या वीडियो चैट। क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। आप लोग कहते हैं ना कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हम जुड़ रहे हैं, और ये आधुनिक संचार तकनीक है जिसके माध्यम से दो या अधिक स्थानों में से एक साथ ऑडियो वीडियो के माध्यम से कई लोग जुड़ सकते हैं। और इसका खासकर प्रयोग तभी किया जाता है जब कोई सम्मेलन बैठक चल रही हो, जब कई लोग अलग-अलग स्थानों से इसमें जुड़ना चाहें। ठीक है, और इसमें आप देखिए एक कैमरा की, वीडियो कैमरा की ज़रूरत होती है, वेब कैम की या computer monitor, projector, microphone, loud speaker, internet की आवश्यकता होती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियालीस। ये आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? वेब ब्राउजर नहीं है। Opera, Google apps, Vivaldi, Mozilla Firework, Firefox. तो इसमें याद रखना चाहिए आपको कि गूगल ऐप्स नहीं है, बाकी ओपेरा है, विवाल्डी है और मोजिला फायरफॉक्स है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? B option. छियालीस में क्या लगाओगे? छियालीस में लगाओगे आप लोग बी।
चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतालीस, कंप्यूटर सुरक्षा के संदर्भ में क्रैकर्स किस नाम से जाने जाते हैं? Black hat hat hackers, bright hat hackers, elite hackers या स्क्रिप्ट किड्डी। तो याद रखिए इसमें आप लोग क्या लगाओगे, ब्लैक हैट हैकर्स। एक ब्लैक हैट हैकर्स जिसमें कभी कभी क्रैकर भी कहा जाता है, कोई ऐसा व्यक्ति होता है जो किसी प्राधिकार के बिना कंप्यूटर सुरक्षा का भेदन करता है और प्रौद्योगिकी सामान्यतः कोई कंप्यूटर, फोन सिस्टम या नेटवर्क का प्रयोग जानबूझकर सामानों को क्षति पहुंचाने, क्रेडिट कार्ड के साथ धोखाधड़ी करने, पहचान चुराने और अन्य प्रकार की गैर कानूनी गतिविधियों के लिए करता है। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। सैंतालीस में क्या लगाओगे, ए। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़तालीस, क्या है क्वेश्चन अड़तालीस। ए आपसे क्या कह रहा है, ए आपसे कह रहा है duck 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 go है, ये क्या है, सर्च इंजन है, वेब ब्राउजर है, वायरस है या न्यू वेबसाइट है? तो बताइए इसमें। तो याद रखिए सर्च इंजन है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। डक डक गो एक सर्च इंजन है, यह सर्च इंजन यूरोप में काफ़ी लोकप्रिय भी है और इसकी विशेषता है कि यह उपयोगकर्ताओं से संबंधित जानकारियों को अन्य सर्च इंजनों जैसे गूगल की भांति एकत्रित नहीं करता है। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने उनचास, ए कह रहा है कि ईथरनेट एक उदाहरण है मैन का, लैन का, वैन का या फिर वाईफाई का। तो यह सभी आपको मालूम होना चाहिए कि लैन का है। Ethernet local area network, LAN को आप लोग लोकल एरिया नेटवर्क कहते हैं, तैयार करने का एक प्रोटोकॉल होता है। इसकी अभिकल्पना वर्ष 1973 में बॉब मेटकॉफ ने की थी। बाद में डिजिटल इंटेल और जेरोक्स के प्रयासों से यह लोकल एरिया नेटवर्क का एक मानक प्रतिरूप बन गया है। ईथरनेट केबलों के माध्यम से विस्तारित किया गया है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचास, मॉडेम परिवर्तित करता है। मॉडेम आप लोग सुनते रहते हैं ना, ये परिवर्तित करता है एनालॉग सिग्नलों को डिजिटल सिग्नलों में, डिजिटल सिग्नलों को एनालॉग सिग्नलों में, या सी कह रहा है दोनों ए बी में, ए बी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें दोनों काम होते हैं, ए भी होता है बी भी होता है, यानी कि सी ऑप्शन लगाओगे आप लोग। मॉडेम मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर का संक्षिप्त रूप है। यह एक ऐसी युक्ति है जो किसी आंकिक सूचना का मॉड्यूलेट करके एनालॉग प्रारूप में भेजता है और जो एनालॉग प्रारूप में इसे सिग्नल मिलता है उसे डी मॉड्यूलेट करके डिजिटल रूप में ग्रहण करता है। यह किसी संचरण के माध्यम से और आंकिक मशीन के बीच संचार स्थापित करने के लिए आवश्यक अवयव है। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाओगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यावन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया है? क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया है? 1909 का भारतीय काउंसिल अधिनियम, 1919 का भारत सरकार अधिनियम, 1935 का भारत सरकार अधिनियम या फिर 1947 का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। तो याद रखिए 1935 का होगा। संवैधानिक निरंकुशता सिद्धांत भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा प्रवृत्त किया गया और यह अधिनियम ब्रिटिश संसद द्वारा सर्वाधिक विस्तृत अधिनियम था और साथ ही यह भारत के लिए तैयार संवैधानिक प्रावधानों में सबसे जटिल दस्तावेज था। और इसी अधिनियम में भारत की संघ की स्थापना, संघीय न्यायपालिका, केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन, इसके सबकी व्यवस्था की गई थी। और आज भी अगर आप लोग अपने संविधान को देखेंगे तो सबसे ज़्यादा इसी अधिनियम का आप लोगों को सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने बावन, ये कह रहा है कि डब्ल्यू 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 का आविष्कारक कौन है? डब्ल्यू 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 का आविष्कारक कौन है बताइए, कौन है इसका आविष्कारक? कुछ वर्ल्ड वाइड वेब की बात हो रही है, कौन है इसका? Bill Gates, Tim Berners Lee, Timothy Bill, Ray Tomlinson. तो याद रखिए इसमें टिम बर्नर्स ली यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरपन, ये कह रहा है आपसे किसी बल्लेबाज द्वारा किसी बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की गेंद को मारने पर गेंद समतल जमीन पर लुढ़कती है, कुछ दूर लुढ़कने के पश्चात गेंद रुक जाती है। गेंद रुकने के लिए धीमी होती है क्योंकि बल्लेबाज ने गेंद को पर्याप्त प्रयास से हिट नहीं किया। बी कह रहा है वेग गेंद पर लगाए गए बल के समानुपाती है। सी कह रहा है गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य कर रहा है। और डी कह रहा है गेंद पर कोई असंतुलित बल कारगर कार्यरत नहीं है और गेंद विरामावस्था में आने के लिए प्रयासरत है। तो क्या करोगे इसमें? याद रखिए आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल काम करता है और ये बल ना लगे तो आप देखिए लुढ़कती जाएगी आपकी गेंद। और किसी गेंद को जमीन पर लुढ़काएं जाने या बल्ले बल्ला द्वारा गेंद की अगर क्रिकेट की गेंद को मारने की पर आप देखते हैं कि गेंद जमीन पर कुछ दूर लुढ़कने के पश्चात रुक जाती है या उसकी गति धीमी हो जाती है, क्योंकि गेंद पर उसकी गति की विपरीत दिशा में सतह पर घर्षण बल काम करता है और यदि यह घर्षण बल ना हो तो गेंद उसी गति में अनंत समय तक चलती रहेगी। समझ रहे हैं आप लोग? तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे तिरपन में। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने चौवन, मांडू में स्थित जंतर महल का निर्माण इनमें से किस शासक ने करवाया था? मांडू में स्थित जहाज महल का जंतर महल या जहाज महल का निर्माण किस शासक ने करवाया था? महमूद शाह खिलजी ने, अलाउद्दीन खिलजी, भोज परमार, होशंग शाह ने। तो याद रखिए ग्यासुद इसमें मांडू में जहाज महल एक लोकप्रिय स्मारक है। इस महल का निर्माण सुल्तान गयासुद्दीन खिलजी के शासनकाल में हुआ था। ठीक है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और वैसे आपको बता दूं कि इसे हटा दिया गया था, जंतर महल ये गलत था क्वेश्चंस, तो mppsc द्वारा हटा दिया गया था। और आप सभी जानते हैं कि जब हटा देते हैं तो इसका ना तो नंबर मिलता है आपको, बस उसका नम एक तरह से क्वेश्चंस हटने के बाद उसके आधार पर मेरिट बनती है। अगर वैसे आपसे अगर क्वेश्चंस पूछते मांडू में जो जहाज महल है, अगर इसके बारे में पूछे तो याद रखिए गयासुद्दीन तो खिलजी के शासनकाल में इसका निर्माण हुआ था। इसमें आप देख रहे हैं गयासुद्दीन खिलजी भी नहीं है। चलिए छोड़िए इसे आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचपन, आईने उन मुल्क मुल्तानी ने इसमें से किस शासक के अधीन सेवा नहीं की? आइन उल मुल्क मुल्तानी ने इनमें से किस शासक के अधीन सेवा नहीं की? अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक या इल्तुतमिश। तो याद रखिए इल्तुतमिश के शासक के अधीन सेवा नहीं की थी। ठीक है, बाकी आप देखिए अलाउद्दीन खिलजी हो, मोहम्मद बिन तुगलक हो, फिरोज शाह हो, इन सभी के अधीन सेवा इसने दी थी। तो इसमें आप लोग डी लगाओगे पचपन में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छप्पन, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है। देखिए सही सम्मिलित नहीं है पूछ रहा है। स्विट्जरलैंड का राष्ट्रपति जोहान इनसाइडर अम्मान, मेक्सिको के राष्ट्रपति एनरिक पेना नेटो, नामीबिया के राष्ट्रपति हैग गिनगोब और डी कोटी डी आइवरी का राष्ट्रपति एंजेला मार्केल। वैसे आपको बता दूं ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था, तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। कोटे डी आइवरी के राष्ट्रपति अला अलासन ओतारा थे उस समय, ठीक है, नहीं कि एंजेला मार्केल, तो डी ऑप्शन लगाओगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने संतावन, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में केवल एक राज्य में फैली है? अरावली हो, सतपुड़ा हो, या अजंता है या सह्याद्री है? तो आप सभी को मालूम होगा कि अजंता फैली हुई है, कहाँ? महाराष्ट्र तक ही सीमित है ये, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चंस कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है अंठावन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। क्या पूछ रहा है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है तीन वर्ष, चार वर्ष या पांच वर्ष या छह वर्ष। वैसे आपको बताऊं कि इसमें पहले आपका कितना होता था, बताइए। तो पाँच वर्ष। आप सभी जानते हैं कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम की धारा छः एक के अनुसार अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया व्यक्ति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष की अवधि तक अथवा या सत्तर साल की आयु तक जो भी पहलू प्राप्त करने लेने तक पद पर रहता था। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हो? लेकिन आपने देखा है कि कुछ समय पहले इसमें संशोधन भी किया जा चुका है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और कुछ आपको बता भी देते हैं मानवाधिकार आयोग के बारे में। वैसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आपसे अगर पूछे तो क्वेश्चंस आप लोग जरूर दे पाएँ। दे पाओगे या नहीं दे पाओगे? फिर कहोगे कि हम भूल गए थे, ये हो गया था, वो हो गया था। जरूर। अब देखिए, राष्ट्रीय मानव आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहलू हो तक धारण करते हैं। अब पाँच वर्ष की जगह तीन वर्ष कर दिया गया। अगर आज के समय में अगर ये क्वेश्चन पूछता तो आप लोग तीन साल लगाते, लेकिन उस समय पूछा है तो आप देखिए उस समय के बाद आप सभी जानते हैं कि संशोधन कर दिया गया था आगे चल के, तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ, इनमें से वह नेता, प्रथम नेता कौन था जिसने भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित किया था? बताइए, इसमें क्या लगाओगे? BP Walia, Lala Lajpat Rai, N M Lokhande, N G Ranga. क्या करोगे? कुछ करोगे भी या नहीं? तो याद रखिए एन एम लोखंडी होंगे इसमें, ठीक है। श्रम आंदोलन के अग्रदूत भी माने जाते हैं, नारायण मेघाजी लोखंडे की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साठ। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? जो रूट किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से, शतरंज से, पोलो से या गोल्फ से? तो याद रखिए क्रिकेट से है। और इंग्लैंड, इंग्लैंड क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं जोसेफ एडवर्ड रूट, इनका पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकसठ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैकोब जुमा से जुलाई दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सोलह में मिले थे, जो हैं नामीबिया के राष्ट्रपति थे, कतर के राष्ट्रपति, मैक्सिको के राष्ट्रपति, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति। तो ये सभी आपको मालूम होना चाहिए कि आपके दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने बासठ, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है आपसे कि फुटबॉल के मोहन बागान क्लब की स्थापना किस वर्ष हुई थी? फुटबॉल के मोहन बागान क्लब की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ पचास, अठारह सौ उन्यासी, अठारह सौ नवासी, उन्नीस सौ एक। तो याद रखिए उन्नीस सौ नवासी में की गई थी और इसके संस्थापक थे भूपेंद्र नाथ बोस, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरसठ, मई 2016 में निम्नलिखित में से किस देश में पहली बार महिला राष्ट्रपति बनी थी? ताइवान में, म्यांमार में, अंगोला में या नामीबिया में? तो याद रखिए, आप देखेंगे ताइवान में, तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाओगे। अगला क्वेश्चन है, ये सभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है। चौंसठ क्वेश्चन कह रहा है कि 2016 के फ्रेंच ओपन का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता था? Ivan Dodig, Novak जोकोविच, Andy Murray, Roger Federer. तो इसमें आप देखेंगे कि आपका नोवाक जोकोविक बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। और एंडी मरे को इन्होंने पराजित किया था उस समय। अगला क्वेश्चन है पैंसठ, ये कह रहे हैं कि मनोहर आइच को पॉकेट हरक्यूलिस कहा जाता है, वे थे एक मुक्केबाज थे, एथलीट थे या तैराक थे, बॉडी बॉडी बिल्डर थे? तो याद रखिए ये कौन थे? ये थे बॉडी बिल्डर और मिस्टर यूनिवर्स भी चुने गए थे उन्नीस सौ बावन में। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ, ये कह रहा है आपसे कि रंजीत सब एक और बहादुर सब एक क्या है? दो लड़ाकू विमान, दो पनडुब्बियां, धान की दो नई किस्में, गेहूं की दो नई किस्में। तो याद रखिए धान की दो नई किस्में हैं। वैसे आपको लगाएंगे कि ये लड़ाकू विमान होंगे या पनडुब्बियां होंगी, लेकिन ये आपकी रंजीत सब और बहादुर सब एक असम कृषि विश्वविद्यालय द्वारा विकसित की गई धान की दो नई किस्में थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सड़सठ, मई 2016 में रोड्रिगो ड्यूटर्टे किस देश के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे? Thailand, Switzerland, Mexico, Philippines. तो ये थे आपके फिलीपींस के, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, डी ऑप्शन। क्वेश्चन है हमारे सामने अड़सठ, सत्ताईस मई 2016 को ममता बनर्जी को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री की शपथ किसने दिलवाई थी? Ram Naik, Kesari Nath Tripathi, T S Thakur, P Sadasivam. और एक बात आप लोगों को याद होना चाहिए, ये आप देखेंगे केसरीनाथ त्रिपाठी राष्ट्रपति साहब थे, राज्यपाल केसरीनाथ त्रिपाठी थे उस समय के पश्चिम बंगाल। और आप देखते हैं कि एक लंबे समय से ममता बनर्जी यहाँ राज कर रही हैं, मुख्यमंत्री बनी हुई है। पश्चिम बंगाल की राजधानी की बात करें तो कोलकाता है और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे कि दो सौ चौरानवे सीटें हैं यहाँ विधानसभा में, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनहत्तर, स्टेट डाटा सेंटर प्रारंभ करने वाला भारतीय राज्य, पहला भारतीय राज्य तेलंगाना, राज, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश। तो बताइए इसमें कौन है? हिमाचल प्रदेश है। क्या है? हिमाचल प्रदेश है।
हिमाचल प्रदेश, जून 2016 में हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री थे वीरभद्र सिंह, इन्होंने स्टेट डाटा सेंटर का शुभारंभ किया था। और हिमाचल प्रदेश के बारे में अगर हम बात करें तो 25 जनवरी 1971 को इसे राज्य बनाया गया था। और शिमला इसकी राजधानी है, दूसरी राजधानी धर्मशाला है। यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा, डी ऑप्शन लगाओगे इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्तर। ये कह रहा है कि आपसे 2016 में भारतीय जनता पार्टी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में पहली बार सरकार बनाई थी? असम में, राजस्थान में, केरल में, उड़ीसा में। कहाँ बनाई थी? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए असम में। और आजकल तो आप देखिए असम भारतीय जनता पार्टी काफ़ी फल फूल रही है, आप सभी जानते हैं। असम पूर्वी भारत में एक राज्य देखने को मिलेगा जिसकी राजधानी दिसपुर है। 26 जनवरी 1950 को इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 126 सीटें हैं, राज्यसभा में सात सीटें हैं, लोकसभा में 14 सीटें हैं। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। ए ऑप्शन लगाओगे इसमें सही। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकहत्तर। भवानी प्रसाद मिश्र का स्थान, जन्म स्थान कहाँ है? सागर में, उज्जैन में, इंदौर में, होशंगाबाद में। कहाँ है? होशंगाबाद में। मध्य प्रदेश का एक जिला है होशंगाबाद। 29 मार्च 1913 को इनका जन्म हुआ था और हिंदी के प्रसिद्ध कवि हैं, गांधीवादी विचारक हैं। विचारक थे कौन? भवानी प्रसाद मिश्र। सुनील लांबा हैं, कौन है? मसीहा उपन्यास के लेखक, हिंदी के प्रसिद्ध उपन्यासकार, भारत के तेईसवें नौसेना प्रमुख, सीमा सुरक्षा बल के महानिदेशक। तो इसमें आप लोग याद रखिए भारत के तेईसवें नौसेना प्रमुख थे सुनील लांबा, ठीक है, बी सी ऑप्शन बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिहत्तर। जून 2016 में इनमें से किन्हें विश्व के सबसे बड़े व्यापारिक संगठन इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स का अध्यक्ष चुना गया था? मुकेश अंबानी, आदि गोदरेज, लक्ष्मी नारायण मित्तल, सुनील भारती। तो याद रखिए सुनील भारती को इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स का अध्यक्ष को किसे चुना गया था? सुनील भारती मित्तल को। अगर हम लोग इसकी स्थापना की बात करें तो 1919 में इसकी स्थापना की गई थी, इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स की, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में आपको देखने को मिलेगा, तो ये आप लोग याद रख सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौहत्तर, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। अगर आप लोगों ने पुरानी क्लासें देखी हैं आपकी दो हज़ार पंद्रह सोलह का mppsc prelims का, तो उसमें हम लोगों ने बात भी की हुई थी। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? आप सभी को मालूम है कि एक जुलाई उन्नीस सौ पचपन में इसकी स्थापना की गई थी एसबीआई की। इसका हेडक्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा, एसबीआई बैंक। आप में से कई लोगों के इसमें क्या होंगे, अकाउंट भी होंगे। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर, दिल्ली के पूर्व पुलिस आयुक्त बी एस बस्सी को मई दो हज़ार सोलह में किस पद पर नियुक्त किया गया था? संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष, मेघालय का गवर्नर, सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक, संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य। तो याद रखिए संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य, ठीक है। संघ, संघ लोक सेवा आयोग का, यूपीएससी के बारे में सुने हो, union public public service commission के बारे में। एक अक्टूबर उन्नीस सौ छब्बीस में इसकी स्थापना की गई थी, समझ रहे हैं? आप लोगों में से कई लोग यूपीएससी की तैयारी करते होंगे, उन्हें मालूम भी होगा। तो इसमें आप लोग डी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छिहत्तर, राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी दो हज़ार सोलह में निम्नलिखित में से किस देश की यात्रा की थी? उस समय आप सभी जानते हैं कि आपके राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे। जापान, म्यांमार, चीन, फ्रांस। तो ये आपको मालूम होना चाहिए कि चाइना हमारा पड़ोसी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सतहत्तर, सानिया मिर्जा मिर्जा के मिक्स्ड डबल्स का पार्टनर इवान डुजिज किस देश से है? स्वीडन से, स्विट्जरलैंड से, रूस से, क्रोएशिया से। ये भी करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो याद रखिए क्रोएशिया से, ठीक है। एक करंट अफेयर्स से भी क्वेश्चंस काफ़ी संख्या में आते रहते हैं, एक कम से कम न्यूज़पेपर्स फॉलो करते रहा करिएगा। सोहेल सेठ की उस पुस्तक का नाम क्या है जिसका विमोचन जून दो हज़ार सोलह में लंदन में हुआ था? Mantras for success, dark horse, wings of fire, Masiha. तो याद रखिए मंत्राज फॉर सक्सेस, ठीक है, इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्यासी, ये कह रहा है खजुराहो मंदिर से चोरी हुई उस प्रतिमा का क्या नाम था जिसे कनाडा के प्रधानमंत्री ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब को सौंपा था? Golden parrot, singing parrot, talkative parrot, a parrot lady. तो याद रखिए पैरट लेडी, ठीक है, इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। एक खजुराहो के मंदिर चंदेल शासकों से जुड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि आप लोगों ने देखा होगा, छतरपुर जिले में पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अस्सी, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कालिदास द्वारा लिखित नहीं है?
मेघदूतम, कुमार संभव, उत्तर रामचरित चरितम, ऋतु संहारम। तो आप सभी जानते हैं कि इसमें आपका उत्तर रामचरित नहीं है, भाव भगत भूति या भवभूति के द्वारा लिखित नाटक है। बाकी ये तीनों कालिदास की हैं, ठीक है, सी ऑप्शन लगाएंगे इसमें। अगला क्वेश्चन है इक्यासी, उन्नीस इक्यासी क्या कह रहा है आपसे? ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश का सबसे पुराना संगीत महाविद्यालय माधव संगीत महाविद्यालय कहाँ स्थित है? रायपुर में, इंदौर में, भोपाल में, ग्वालियर में। तो ये तो सभी को मालूम होगा कि ये आपका ग्वालियर में है और आप में से कई लोगों ने देखा भी होगा इसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन कौन सा है? बयासी, एक बंद अर्थव्यवस्था, एक बंद अर्थव्यवस्था है वह है जिसमें मुद्रा पूर्ति पूर्ण रूप से नियंत्रित है, घाटा भी वित्तीयन होता है, केवल निर्यात होता है, ना निर्यात होता है ना ही आयात होता है। तो इसमें याद रखिएगा आप लोग, ना तो निर्यात होता है ना ही आयात होता है, उसे ही आप लोग बंद अर्थव्यवस्था कह देते हैं। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है 2007 से 2012, 2012 से 17, 2010 से 15, 2006 से 11। तो इसमें याद रखिए, अब देखिए योजना आयोगों को रोक दिया गया है एक तरह से, ये 2012 से लेकर 17 था और आप सभी जानते हैं कि नीति आयोग उसे प्रतिस्थापित करके आ चुका है एक, एक जनवरी 2015 को। तो अब आप लोग देखते होंगे कि आपने तेरहवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में नहीं सुना होगा, ठीक है। तो इसमें तेरासी में बी लगाओगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, इंडिया विजन 2020 किसके द्वारा तैयार किया गया है? एसपी गुप्ता समिति, पंत समिति, मल्होत्रा समिति, नरसिम्हा समिति। तो एसपी गुप्ता समिति के द्वारा। योजना आयोग ने, योजना आयोग के सदस्य थे उस समय की डॉक्टर एसपी गुप्ता की अध्यक्षता में जून 2000 में इंडिया विजन 2020 एक समिति गठित की गई थी, ठीक है। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल सही लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचासी, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? प्रथम विश्व जलवायु सम्मेलन उन्नीस सौ उन्यासी, प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन एजेंडा 21, पृथ्वी शिखर सम्मेलन प्लस फाइव उन्नीस सौ संतानवे, कार्बन व्यापार मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो इसमें याद रखिए कार्बन व्यापार Montreal protocol. Montreal protocol ozone की कमी के लिए जिम्मेदार कई पदार्थों के उत्पादन को समाप्त कर एक अंतर्राष्ट्रीय संधि कार्बन व्यापार उन्नीस सौ संतानवे के क्योटो प्रोटोकॉल के साथ प्रारंभ हुआ था। तो इसमें आप लोगों का डी ऑप्शन होगा, ठीक है। पचासी में क्या लगाओगे? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह किसी भी देश को ऋण प्रदान कर सकता है, यह केवल विकसित देशों को ही ऋण प्रदान करता है कर सकता है, और सी कह रहा है यह केवल सदस्य देशों को ही ऋण प्रदान करता है, और डी कह रहा है किसी देश के केंद्रीय बैंक को ऋण प्रदान करता है। तो बताइए, आईएमएफ की बात हो रही है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की।
और फिर से आपसे कह रहा हूं कि आप लोग संगठनों के बारे में विस्तार से पढ़ लीजिए, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आएंगे आपकी परीक्षा में, बार बार आएंगे। और तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे। यह केवल सदस्य देशों को ही ऋण प्रदान करता है। आईएमएफ सदस्य सरकारों को विभिन्न प्रकार के ऋण प्रदान करता है। और इसमें आप देखिए कि अगर हम लोग इंटरनेट इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की बात करें तो इसकी स्थापना 27 दिसंबर 1945 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्तासी, 2016 में हुए भारत जिम्बाब्वे एक दिवसीय क्रिकेट श्रृंखला में मैन ऑफ the मेरे मैन ऑफ द सीरीज किसे घोषित किया गया था? जसप्रीत बुमराह, विराट कोहली, अजिंक्य रहाणे, के एल राहुल। ये भी करंट अफेयर्स का ही है, के एल राहुल, राहुल को। ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आईपीएल 9 यानी कि 2016 का फाइनल मैच किस राज्य के स्टेडियम में खेला गया था? कर्नाटक, महाराष्ट्र, हरियाणा, पश्चिम बंगाल। तो उड़ीसा का। अट्ठासी, तो याद रखिए कर्नाटक के। इसमें क्या लगाओगे? तो इसमें आप लोग कर्नाटक लगा देना ये ऑप्शन। ठीक है, कर्नाटक। अगर आप लोग कर्नाटक के बारे में जानना चाहें तो 1 नवंबर 1956 में इसके इसे राज्य बनाया गया था और बेंगलुरु इसकी राजधानी है। यहाँ विधानसभा में 225 सीटें हैं, विधान परिषद भी है यहाँ, उसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है नवासी, रश्मि रेखा नामक पुस्तक का लेखक कौन था? गजानन माधव मुक्तिबोध, बालकृष्ण शर्मा नवीन, हरिशंकर परसाई, भवानी प्रसाद मिश्र। बताइए कौन था? तो इसमें आप तक के थे बालकृष्ण नवीन शर्मा, शर्मा नवीन। ठीक है, तो रश्मि रेखा नामक पुस्तक के लेखक थे बालकृष्ण नवीन शर्मा नवीन। ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 90, चंद्रशेखर आजाद का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? खरगोन, ग्वालियर, झाबुआ, सतना।
तो आप सभी जानते हैं कि 23 जुलाई 1906 को मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले में जो भावरा गांव पड़ता है ना, वहीं इनका जन्म हुआ था, पंडित सीताराम तिवारी और जगरानी देवी के घर में। तो ये आप लोग याद रखिएगा, झाबुआ। क्या सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यानवे, इनमें से कौन परमार वंश का शासक नहीं था? उपेंद्र, मुंज, गंगेदेव, उदय उदयादित्य। तो याद रखिए गंगेदेव नहीं थे, गंगेदेव परमार वंश का शासक नहीं था, ठीक है, बाकी थे इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बानवे, क्या पूछ रहा है? धंगदेव किस वंश का शासक था? जिजाग भुक्ति के चंदेल, मालवा के परमार, महिष्मती के कलचुरी, त्रिपुरी के कलचुरी। तो याद रखिए जिजाग भुक्ति के चंदेल। धनदेव भारत के चंदेल वंश के राजा थे, उन्होंने जिजाग भुक्ति क्षेत्र वर्तमान मध्य प्रदेश की जो बुंदेलखंड देखते हैं ना, इस पर शासन किया हुआ है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरानवे, हबीब तनवीर का जन्म निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था? रायपुर में, झाबुआ में, इंदौर में, रतलाम में। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि रायपुर में एक सितंबर 1923 में छत्तीसगढ़ के रायपुर में हुआ था। वह अभिनेता थे। और आप सभी जानते हैं कि पहले छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। सन 2000 में आप देखिए कि छत्तीसगढ़ को अलग करके मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ को नया राज्य बनाया गया था। और पहले जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा क्षेत्र था किसका? मध्य प्रदेश का, पहले नंबर पर था। अब आप सभी जानते हैं कि दूसरे नंबर पर है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरानवे, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत किस धारा में विशेष न्यायालय की व्यवस्था की गई है? चौदह, सत्रह, इक्कीस एक और इक्कीस तीन में। तो आप सभी को मालूम होगा कि चौदह में की गई है, ठीक है, विशेष न्यायालय की व्यवस्था की गई है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पंचानवे, अनुसूचित जाति अनु और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत किस किए गए अपराधों के लिए जांच अधिकारी कितने दिनों में अपनी रिपोर्ट सौंपेगा? पंद्रह में, बीस दिनों में या पच्चीस या तीस दिनों में? बताइए। तो याद रखिए तीस दिनों में। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निरोधक अधिनियम के अंतर्गत किए गए अपराधों के लिए जांच अधिकारी तीस दिनों में अपनी रिपोर्ट सौंपेगा, ठीक है, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियानवे, निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? ऐतरेय ब्राह्मण, गोपथ ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, तैत्तिरीय ब्राह्मण। तो ये याद रखिए इसमें क्या होगा? ऐतरेज, ऐतरेय ब्राह्मण, ठीक है, अत्रेय ब्राह्मण ऋग्वेद की साकल शाखा का ब्राह्मण ग्रंथ है ये। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है संतानवे, वस्तु एवं सेवा कर एक टास्क फोर्स द्वारा प्रस्तावित किया गया था जिसके अध्यक्ष थे विजय केलकर, मोंटेक सिंह अहलूवालिया, अरुण जेटली, नरसिम्हा। कौन थे? तो इसमें याद रखिए विजय केलकर, ठीक है, जीएसटी की बात हो रही है।
जीएसटी के बारे में पढ़ते रहते हो नहीं, सर्विस टैक्स। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिलहाल गुड्स एंड सर्विस टैक्स के बारे में पढ़ लिया करो कुछ, इससे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, फिर कहोगे कि मुझे नहीं मालूम है, 1 जुलाई 2017 में आया हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिलहाल अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अंठानवे, मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया? संविधान निर्माण के समय, 26 जनवरी 1950 के समय, 42वें संविधान संशोधन में, 41वें संविधान संशोधन में। तो मुझे तो लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि 42वें संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ था, इसमें भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए थे 4 का में, ठीक है, संविधान के भाग 4 का में, ठीक है, 51 का आप लोग पढ़े हुए होंगे। तो बी इसमें सी ऑप्शन रहेंगे। 42वें संविधान को आप लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कह देते हैं। बड़ी संख्या में आपके ये आर्टिकल संविधान में एक तरह से संशोधन किया गया था। ये इंदिरा गांधी के समय की बात हो रही है। निन्यानवेवा क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य और केंद्रीय सरकार को प्राधिकार प्राप्त होता है भारत के संविधान से, भारत के राष्ट्रपति से, भारत के प्रधानमंत्री से, भारत की संसद से। तो ये आप लोग याद रखिए भारत के संविधान से होता है, ठीक है, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगर ये अधिकार आप देखिए प्राधिकार प्राप्त ना होते तो इनमें दोनों में लड़ाई होती रहती। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है सौवा अंतिम क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक दवा समूह माना जा सकता है? लोकसभा के सदस्य, पंचायत के सदस्य, मंत्रिमंडल के समूह या मजदूर संघ के सदस्य। तो इसमें याद रखिए कि मजदूर संघ के सदस्यों को दबाव समूह के माने रूप में माना जाता है, ठीक है। तो ये था MPPSC prelims का 2017 का पहला पेपर, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं। और आप सभी जानते हैं कि इसी के आधार पर आप लोग मुख्य मुख्य परीक्षा में पहुंच पाते हैं। मेरिट लिस्ट इसी के आधार पर बनती है। जो सी सेट होता है उसमें तो आप देखते हैं कि क्वालिफाई करना होता है, पासिंग नंबर चाहिए होते हैं आपको। चलिए तो आप लोग एंजॉय करिए। हम लोग 2018 का MPPSC prelims का पहला पेपर देखेंगे, उसमें जो भी क्वेश्चन आपके रहेंगे उन पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे।